हेलो एन विल्कम टो मैं चैनल मेरा नाम विजय है और आज की वीडियो का टाइडल है रेक्टैंगल पैटर प्रोग्राम्स यूजिंग एस्टेगिन सी प्रोग्रामिंग दोस्तों यहाँ पर मुझे क्या करना है सिंप्ली एस्टिक का यूज करके मुझे एक रेक्टैंगल का पैटर्ण करना है कैसे प्रिंट करना है जैसे कि अगर मैं बात करूँ सब्सक्राइब पास एक रेक्टैंगल है इसको बना रहा हूं मैं थ्री भाइफाइव के फार्म में अगर आप देख रहा होगी देखिए यहां पे तीन रो तीन रो है और फाइव कॉलम्स है ठीक है तो ये एक रेक्टैंगल पैटर्न हो गए इसे हम कहेंगे सोलिट रेक्टैंगल ठीक है इसे प्रिंट करना काफी आसाल है क्या करना है सिंपल सिंपल मुझे जो है सारे लूप जो है यहां पे एक्जीगुट कर दिना मतलब मैं बोलूँगा कितने रो है टीन रो है सो फार i is equal to 1, i less than equal 3, i plus plus, ठीक है, चलो, अब यहाँ पर बोलूँगा है, for, कितने कॉलम है, 5 कॉलम है, so, j is equal to 1, j less than equal 5, j plus plus, ठीक है, अब यहाँ पर simply मैं क्या करूँगा, printf, ठीक है, ठीक है, फिर यह जो खतम होने के बाद में, रो मुझे चेंज करना तो यहाँ पर एक मैं slash लिख दूँगा, इससे एजिरी प्रिंट हो जाएगा, तो यह हमारा आज का out, मतलब objective नहीं है, हमें जो print करना है, वो यह print करना है, मतलब हमें जो है user से number of rows, number of columns rate करना है, और ऐसा outline rectangle के हमें print करना है, यूजिंग एस्टिक, ठीक है, दोस्तों काफी आसान प्रोग्राम है, सिर्फ यहाँ पर हमें कुछ condition चेक करनी है, क्योंकि यहाँ पर हम क्या करने वाले हैं, हमें सारे एस्टिक प्रिंट ने करना है, दो मैं यहाँ पर प्रोग्राम लिखना शुरू करतू, ठीक है, तो यहाँ पर मैं बोल रहा हूँ कि main, integer, i, j, फिलाल हम इसको ही लिखते है, number of rows, number of column हम बाद में लिखेंगे, बाद में रिट करेंगे, फिर यहाँ पर मैं करता हूँ, for, i is equal to 1, i less than equal to, अब यहाँ पर मैं number of rows consider कर रहा हूँ, suppose 3, और i plus, फिर यहाँ पर मैं column के लिखेंगे, for, j is equal to 1, j less than equal to, 5 column दे रहा हूँ, 5, j plus, प्लस, और यहाँ पर मैं क्या कर दूँगा, यहाँ पर मैं लिख दूँगा, printf, printf, और यहाँ पर लिख दूँगा, मैं as, trick को मुझे क्या करना है, print करना है, ठीक है, यह वे वाला for loop, फिर यहाँ पर हम क्या करेंगे, यह for loop खतम होने के बाद में, अब मुझे क्या करना है, next loop पर जा रहा है, so यहाँ पर लिखेंगा, printf, slash n, ठीक है, यहाँ पर हमारा र तो देखते हो भी कैसे मिलने वाला I is equal to 1, 1 less than 3 condition true लब यह वाला पर execute होगा फिर J is equal to 1, J less than 5, condition is again true, this part will be executed, फिर क्या print होगा या पर yuaz strict कितने बार print होंगा थो फेर मैं यह लूप शिक्स हो जाएगी तो फिर में यह Lex सब्सक्राइग कुछ रोगा एक्सन करते वन तयो भने चला Jean कोगा यहां पे मैं कोई कंडीशिन चेक नहीं कर रहा हूं यहां पर सिंपली जो है मैं प्रिंट करते जा रहा हूं ठीक है जरूर ने दोस्तों यहां पर आपने नमबर आप रोज त्री ले आपको ठीक है इसे गवर करके देखिए दोस्तों यहाँ पर अगर मैं यह फिर से अगर एड़ करतू तो यह हमारा हो गया solid rectangle अभी यही पार्ट में मिटा दे रहा हूँ मतलब यहाँ पर मुझे decision लेना है कि मुझे कौन सा पार्ट डिस्प्ले करना है कौन सा पार्ट डिस्प्ले नहीं करना है ठीक है अब इसके लिए मैं क्या करूंगा अगर आप गवर करके देखोगे तो यहाँ पर क्या हो गया मतलब अगर यही मेरा इकवल 5 कि number all column कितने 5 है अब मुझे जे प्लास यहाँ पर अब मुझे क्या करना है या तो a strict करना है लेकिन करना पर मुझे करना है क्यूंकि अब यह लिए कुछ फर्स्ट रो में क्या हो रहा है सारे के सारे स्टिक प्रिंट हो रहा है ठीक है मतलब वहाँ पे मुझे पुछने सिंपली मुझे स्टिक की प्रिंट करना है तो यहाँ पे लिखूंगा if i is equal to 1 ठीक है चलो अभी दूसरी condition का है कि देखिए जब i की value हो जारी है 3 मतलब जब last row जो होता है उसमें भी सारे स्टिक प्रिंट होना चाहिए तो हम बोलेंगे logical और when i is equal to i is equal to 3 यह दूसरी condition अच्छा अब जब first column हो मतलब when j is equal to 1 तब सारे एस्टिक प्रिंट होना चाहिए देखिए आप यहाँ पर सारे एस्टिक प्रिंट हो रहे हैं मतलब मैं पूरूंगा है when j is equal to 1 चगती condition भी देखिए कि when j is equal to 5 मतलब यह जो last वाला कॉलम है यह भी जब प्रिंट होगा तो उसमें भी सारे एस्टिक क्या होना चाहिए प्रिंट होना चाहिए यह चार कंडिशन में से कोई एक भी कंडिशन ट्रू हो जाती है तो एस्टिक प्रिंट होगा otherwise मतलब यहाँ पर मैं कर दूंगा print f एस्टिक ठीक है और else में हम क्या लिखेंगे else चारों कंडिशन अगर false हो जाती है तो हम simply प्रिंट कर देंगे space को डबल कोटेशन की बीच में दोस्तो एक space बार दबाना है आपको यहाँ पर हमारा हो गया for loop खतम ठीक है इसके बाद क्या होगा इसके बाद मैं next row पे जाना चाहिए तो यहाँ पर लिखूंगा मैं print f slash n ठीक है और फिर यहाँ पर हमारा loop यह खतम और यह हमारा main खतम ठीक है दोस्तो अच्छा यहाँ पर यह और एक चीज़ गवर करने लाएक है कि यह जो 3 है यह जो 5 हो क्या हमेशा यह लिखना है नहीं लिखना है यह 3 जो हम ले रहे है इसका मतलब यह number of rose रहेंगे तो यहा आप यहाँ पर अगर n लेते हो यहाँ पर आप m लेते हो कोई बात भी जो आपको लेना है तो यहाँ पर जो है आप number of rose ले सकते हो this is for number of rose और यह रहेगा आपका number of column ठीक है तो यहाँ पर भी आपको क्या करना है यहाँ आपको number of rose लिखना है यहाँ पर number of column लिखना है ठीक हेलो एन वेल्गम दोस्तों अभी जो हमने बोर्ट पर देखा है वही प्रोग्राम हम यहां पर प्रैक्टिकली करके देखने वाले हैं ठीक है जैसे कि इंप 150 को रिट करते है एक मेसड़ कर देते एंटर नमबर आफ रोस नमबर 2 अफ रोस था थे करें पर पर यहां पर जो करेगा तो से पहले रोस करेगा तो हमनने में उसको स्टोर कर देंगे ठीक है तो यहां पर मैं दिख रहा हूं परसेंड डी परसेंड डी ठीक है तो यहां पर अगर आप M को करना चाहते हैं को कर सकते हैं ठीक है हम करेंगे M% M M% N अब क्या करेंगे अब हम कर देते हैं for I is equal to 1 I less than equal M I plus plus ठीक है चलो यह होगा है रो के लिए अब कॉलम के लिखते हैं for J is equal to 1 J less than equal N और J plus plus चलो तो अगर मैं simply इसको अगर प्रिंट कर दो क्या कर रहा हूं मैं यहां पर थोड़ा एक स्पेश दे देता हूं और यहां पर एक स्पेश दे देता हूं अभी फिलाल जो है आउटलेन मैं solid rectangle को प्रिंट कर रहा हूं कोई condition चेक नहीं कुरूंगा सिधा चेथा यहां पर प्रिंट कर दो है तो प्रिंट एफ हमिए क्या करना है यहां पर स्लाइशन लिखना है इसे मैं compile कर देता हूं कोई error नहीं है टीक है चलो इंटर नमबर आप रोज और तो मैं पहले इंटर कर नमबर आप रोज थ्री और देखिए दोस्तों यही हमारा सॉलिड रेक्टैंगल है लेकिन मुझे अभी क्या करना है मुझे आउटलाइन करना है इसकी मतलब होलो रेक्टैंगल प्रिंट करना है अब क्या करना हो कि यहां पर मैं इसकीर इसकीर याइशन और यहां पेचिंगल यहां पारदथा सुलिड़ रंध और और हम आउशन शैटलाइन क्या कंब मृकल होलहराईट रेक्टैंग इसकोर्टैंग्षड त्वाट G7 J is equal to last column मतलब J की value अगर J is equal to M Sorry, N अगर ऐसा होता है तो हम बोलेंगे यह printf आला part जो एस्टिक print करना चाहिए, otherwise क्या होगा else ठीक है, यहाँ पर हम क्या कर देंगे printf हमें space को print करना है एक space में यहाँ पर दे दिया दोस्तों मुझे यहाँ पर मैं कोई space नहीं दे रहा हूँ ठीक है, क्योंकि output में तो यहाँ पर कोई space नहीं देना है मुझे printf में, ठीक है, अभी इसे हम compile कर रहा है और इसे मैंने run कर देंगे 3 by 5 आगे हमारा output, ठीक है, चलो और कोई number of rows हम लेके दिखते है सपस्थ मैं बोलूंगा, 5 by 5 देखिए आप, ठीक है, number of rows देखिए कितने, number of columns देखिए कितने यह हमारा output है, ठीक है दोस्तों तो मिलते हैं अगले वीडियो में, थैंक्स पार वाचिंग इसे हमार उन्वारा है, जापे हमारा व्थाओ कितने, तो मिलते हैं पार वीडियों देखिए कितने, जापे हमारा वीडियों।